नमस्कार, मैं नेहा द्विवेदी और आप देख रहे हैं inkhabar. आइए नजर डालते हैं इस बड़ी खबर पर। बीते कुछ समय से तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो लगातार खबरों में चल रहा है, जिसकी वजह से शो में रोशन भाभी का किरदार निभा चुकी एक्ट्रेस जेनिफर मिस्त्री और प्रोड्यूसर असित मोदी के बीच का विवाद। जेनिफर ने असित मोदी पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया है। उनके लगाए गए आरोपों के बाद ये शो काफी सुर्खियों में बना हुआ है। जब ये मुद्दा जब से उठा था तब जेनिफर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट किया था। देखिए ये वीडियो।
चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझना। मैं चुप थी क्योंकि सलीका है मुझमें। खुदा गवाह है कि सच क्या है। खुदा गवाह है कि सच क्या है। याद रख, उसके घर में कोई फर्क नहीं है तुझ में और मुझमें।
जेनिफर के बाद शो में rita reporter का किरदार निभा चुकी एक्ट्रेस priya ahuja का भी बयान सामने आया है। वहीं अब वो जेनिफर के सपोर्ट में नजर आई हैं। कहा कि जेनिफर ने जो भी आरोप लगाए हैं वो सही है। priya ahuja ने कहा कि वो इस बात को लेकर हैरान है कि किसी ने भी जेनिफर के सपोर्ट में नहीं बोला, जबकि सेट पर उनके कई क्लोज दोस्त होने का दावा करते हैं। प्रिया ने कहा जब वो डिप्रेशन में थी तो उन दिनों जेनिफर ने उनको काफी सपोर्ट किया था और मेडिटेशन में भी उनकी मदद की थी। साथ ही शुरुआत में मालव राजदा से उन्हें करीब लाने में भी जेनिफर ने अहम रोल निभाया था। आपको बता दें कि मालव प्रिया के पति हैं, साथ ही चौदह सालों तक वो तारक मेहता के उल्टा चश्मा के डायरेक्टर भी रह चुके हैं। इस बातचीत में प्रिया ने ये भी कहा कि वो इस बात को कंफर्म कर सकती हैं कि सेट पर जेनिफर कभी भी गाली गलौज नहीं करती थी, वो अनुशासन में रहती थी। प्रिया के साथ साथ इस बातचीत में मालव राजदा ने भी अपनी बातें रखी हैं। उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल भी हैरान नहीं हैं, उन्हें पहले से ही ऐसी उम्मीदें थी। आगे उन्होंने कहा कि कोई जेनिफर के सपोर्ट में इसलिए भी नहीं आ रहा है क्योंकि कोई भी सेट पर अपने व्यवहार खराब करना नहीं चाहता है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। और भी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए inkhabar. फॉर लेटेस्ट अपडेट हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।